इसी साल पाच जुन को भी बिहार एडी की टीम ने धनबाद में आधा दर्जन जगों पर चापे मारी की थी वो चापे मारी बिहार में बालू घुटाले को लेकर की गई थी जबकि 23 अगस्त को एडी की टीम ने जहारखण के 32 ठिकानों पर चापे मारी की जिन में धनबाद के दो ठिकाने शामिल थे इतने कम समय में दो बार धनबाद के प्रवर्टन निदेशाले के प्रवेश से धन पशों के नींद हराम हो गई है दोनों चाप इमारी में अलोकी ग्रुप के CEO रितेश शर्मा से पूछताच हुई ये बात अलग है कि रितेश शर्मा ना तो सीधे तोर पर बालू के कारुबार से जुड़े हैं और ना ही शराप के धन्डे से फिर भी बुदवार को भी प्रवर्टन निदेशाले की टीम उनसे लगतार कई घंडों तक पूछताच की इसके पहले बुदवार को एटी की टीम धनबात के ग्रेवाल कॉलनी पहुची और वहीं रितेश शर्मा वो बुला कर पूछताच की दिन बर इस बात की चर्चा होती रही कि 5 जून को भी छाप इमारी में रितेश शर्मा से पूछताच हुई और फिर 23 अगस की चाप इमारी में भी आखि रितेश शर्मा से क्यों पूछताच हो रही है सूत्रो का दावा है कि रितेश शर्मा ने शराप सिंडिकेट किंग माने जाने वाले योगेंदर तिवारी से एक जमीन खरीदी है शायद इसी जमीन को लेकर रितेश शर्मा को लगता है दूसरी बार इडी के सामने आना पड़ा सूत्रो का दावा है कि धनबात के आमा घाता में रितेश शर्मा ने योगेंदर तिवारी से एक जमीन खरीदी है इस जमीन पर किसी नए प्रोजेट का काम चल रहा है इस जमीन के लिए रितेश शर्मा ने योगेंदर तिवारी को तीन करों रुपते का भुगतान किया है पहले इडी की टीम ने रितेश शर्मा की दलाश में ग्रिवाल कॉलनी पहुची जबकि फिलहाल वो भिला टार की सुसाइटी में रहते हैं उसके ममेरे भाई ग्रिवाल कॉलनी में रहते हैं फिर इडी की टीम ने ममेरे भाई की जरीये रितेश शर्मा को ग्रिवाल कॉलनी बुलाया और पूचता आज की इडी की तीम बुद्वार को शाम साथ बचे के बाद धनबाद से गई लेकिन जमीन से जुड़े कागजाद साथ लेते गई वैसे एटी की टीम बंगाल नमबर की इनोवा गाड़ियों से धनबाद पहुची थी रिवाल कॉलनी में दो गाड़ी गई जबकि शंकर कॉलनी में दो गाड़िया छापे मारे करने को गई यहां संतोश मंदल के यहां भी छापे मारे की गई संतोश मंदल भी शराब कारोबार से जुड़े बताई जाते हैं बैरार बुद्वार को ही बालुघ होटले में भिहार पोलिस धनबाद में कम से कम दो जगों पर छापे मारी की बिहार पुलिस जगनारायन सिंग उनके पुत्र सतीश सिंग और सदाशिव प्रिशाद को खोज रही थी लेकिन वो घर पर नहीं मिले धनबाद से ब्योरो रिपोर्ट